हाय, गुड मॉर्निंग जी। CSIR NET 2022 Last Day preparation, इसका पार्ट 1 है ये। चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा है घंटी के साथ तो भाई कर लो अभी, क्योंकि जैसे ही वीडियो आएंगे तभी तुम्हें नोटिस मिल जाएगा और तुम इमीडिएटली उसे देख पाओगे। टाइम है कम, बट iFLY का संग भाई भर देगा तुम्हारे रिजल्ट में बढ़िया से रंग। देखिए ये जो लास्ट दिन की तैयारी होती है नेक्स्ट 24 आवर्स, ये बड़े क्रूशियल हैं। जिन्होंने इस 24 घंटे के अंदर हिम्मत तोड़ी भाई उनका एग्जाम टूट जाएगा, रिजल्ट हाथ से छूट जाएगा। अब ये लास्ट 24 आवर्स के अंदर तुम बैठ के 13 यूनिट्स के सिलेबस को रिवाइज कर रहे हो, करते रहो करते रहो जो करना है, लेकिन साथ में ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कुछ ऐसे टॉपिक्स का भी साथ ले लो, वो टॉपिक्स जिनके एग्जाम में इस बार आने की पॉसिबिलिटी ज्यादा है। अगले 24 घंटे मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। बीच-बीच में इस वीडियो सीरीज के काफी सारे पार्ट्स हमारे पास आएंगे। इन पार्ट में हम कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन करेंगे, केवल कुछ सिलेक्टेड क्वेश्चन जो लास्ट ईयर के एग्जाम में आए थे। बट लास्ट ईयर के एग्जाम में आए थे ना, उनका अब क्या फायदा? पक्का फायदा है भाई। ये वो क्वेश्चन या इनके आसपास का कंटेंट वो है जो हमारे इस बार के एग्जाम में हमें देखने को मिलेगा। तो इसलिए हम लोग वो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, उसके आसपास की इंफॉर्मेशन को पकड़ेंगे और अपने लिए कहेंगे कि हम मोस्ट प्रोबेबल आने वाले टॉपिक्स के बारे में बात कर रहे हैं। तो चलो कमर कस लो, अगले आने वाले 24 घंटे तुम और मैं हम इस एग्जाम की तैयारी को एक लास्ट पॉलिश मारते हैं। क्वेश्चन है, find the linear regression equation for the following data pair X Y given in the above table. ये क्वेश्चन लास्ट ईयर के एग्जाम में आया था। जैसे ही लीनियर रिग्रेशन इक्वेशन देखते हैं हम लोग सोचते हैं कि ये क्वेश्चन हमारे बस का करने का नहीं है। तो देखो रूल नंबर 1, क्वेश्चनों को जब तक ट्राई नहीं करोगे तब तक तुम्हें मालूम ही नहीं पड़ेगा कि ये क्वेश्चन तुम कर सकते हो या नहीं। देखिए यहाँ सीधी सी बात दे रखी है ऑप्शन में कि y is equal to x को दिखाया गया है, लेकिन रिलेशन अलग अलग तरीके से है। और यहाँ तुम्हारे पास x और y के नंबर रखे हुए हैं। अब चेक कीजिए, जब x 0 है तो y है 2, हम y को तो कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये मान लीजिए कि अगर x किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई हो और अगर x की वैल्यू 0 है तो आंसर क्या आएगा, 0। लेकिन यहां मुझे y की वैल्यू मिल रही है 2, तो 2 कब हो सकता है, जब मैंने उसमें प्लस टू किया हो। तो पहली बात तो ये कि इस इक्वेशन में प्लस टू आना है। अब इसी इक्वेशन को कि प्लस टू करना है हमें, तो ये प्लस टू में से पहले यहाँ माइनस कर लो, इज इक्वल टू सिक्स बचा। अब 2 और 6 में रिलेशन देख लो, तो भाई ये है 2 3 या 6, तो हम कहेंगे कि जो इक्वेशन है वो है थ्री एक्स प्लस टू। चेक भी कर लेते हैं, फोर थ्री जा ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन, सिक्स थ्री जा eighteen plus two twenty and so on. तो ये एक रिलेशन मिल गया। क्या तुम्हें इस कहानी को करने के लिए लीनियर रिग्रेशन इक्वेशन पढ़नी समझनी जरूरी है? पॉइंट ये नहीं है कि हमने क्या-क्या पढ़ रखा है, पॉइंट ये है कि अब से एक दिन बाद जब एग्जाम होगा किसका दिमाग उसके साथ अवेलेबल है, प्रेजेंस ऑफ माइंड कितनी अच्छी है। अब बात करते हैं नॉलेजेबल क्वेश्चंस की। यूकैरियोट सेल के अंदर covalently attached lipid help to anchor some water soluble protein to the plasma membrane.
One group of cytosolic proteins are anchored to the cytosolic face of the membrane by fatty acid group myristate or palmitate. These groups are generally covalent attached to which amino acid present at the end terminus of the polypeptide chain. Membrane के स्ट्रक्चर हमने पढ़े थे, हमने वहां पाए जाने वाले डिफरेंट प्रोटीन पढ़े थे। हमने पाया था जितने भी ग्लाइकोप्रोटीन होते हैं सरफेस पर पाए जाते हैं और कुछ प्रोटीन हमें अंदर मिलते हैं, लेकिन अंदर वाले प्रोटीन कभी भी ग्लाइकोसाइलेट नहीं होते। लिपिड एंकर्ड प्रोटीन की बात कर रहे थे, इन्होंने कहा था कि पामिटॉइल या फिर मारिस्टॉल ग्रुप जुड़ा हुआ है। तो अब याद करना है हमें कि भाई कौन सा अमीनो एसिड टारगेट है मॉडिफिकेशन बाय लिपिड, खास तौर से जब वो एन टर्मिनल का लास्ट अमीनो एसिड हो, तो इसका आंसर था ग्लाइसिन। अगर ये बीच में कहीं पर ऐड हो रहा है तो सिस्टीन या सीरीन। सिमिलरली कुछ ऐसे भी होते हैं जिसमें फार्नेसाइल ग्रुप ऐड होता है कार्बोक्सी टर्मिनल से मौजूद सिस्टीन पर। और जीपीआई एंकर्ड प्रोटीन, ये भी याद रखना है तुम्हें कि ये सेल के बाहर की तरफ पाया जाता है। जब तुम लिपिड मेम्ब्रेन की बात कर ही रहे हो तो ये फ्लिपेज, फ्लॉपेज और स्क्रैम्बलर्स को मत भूल जाना, हाई प्रोबेबल टॉपिक्स हैं। ये एक है जो पीई और पीएस को बाहर वाले सरफेस से अंदर लेके आता है साइटोसोल की तरफ। फ्लॉपेज का काम क्या है, ये अंदर के किसी फॉस्फोलिपिड को बाहर लेके जाता है बाहर वाले लीफलेट के ऊपर। और स्क्रैम्बलर्स है जो कैल्शियम डिपेंडेंट है और अदला बदली करता है। तो भाई ये ध्यान रखना कि ये एंजाइम्स हैं जो लिपिड्स को अप्रोप्रिएट लीफलेट में ट्रांसपोर्ट कराते हैं। अब ये क्वेश्चन है, the movement of protein bigger than 50 kilo dalton across the nuclear envelope require. अब इसके लिए तुम दिमाग खर्च करना शुरू करो, न्यूक्लियर एनवेलप में कौन कौन से प्रोटीन थे, या फिर सीधा इन प्रोटीन्स को डिस्कस करना शुरू कर दो। तुम्हें याद है टॉम और टिम, ये हम माइटोकॉन्ड्रिया में स्टडी करते हैं। सेक, ये हमने राइबोसोम अटैचमेंट के लिए देखा था एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर, और सेक प्रोटीन हमने बैक्टीरिया केस में भी देखा था। तो भाई इनमें से तीन प्रोटीन का तो संबंध ही नहीं है न्यूक्लियस के साथ में। तो न्यूक्लियस के साथ में जो है वो है importin beta. Importin and exportin ये प्रोटीन थे जो न्यूक्लियर एनवेलप के थ्रू मॉलिक्यूल्स को लाते ले जाते थे। अब इसमें जब साइज की बात आई गई है तो ध्यान रख लो, अनचार्ज्ड मॉलिक्यूल जिनका साइज 100 डाल्टन से नीचे है, छोटा है, ये सीधा सीधा मेम्ब्रेन को पार कर सकते हैं और इन्हें न्यूक्लियर पोर कॉम्प्लेक्स चाहिए भी नहीं। जो इनसे बड़े मॉलिक्यूल्स हैं ये न्यूक्लियर एनवेलप के थ्रू जाएंगे। अब particles up to 9 metre in diameter, जो कि 40 किलो डाल्टन के आसपास का साइज है, दोनों नंबर याद रखना, 9 एनएम भी और 40 किलो डाल्टन भी, इन मॉलिक्यूल्स को पैसिवली डिफ्यूज कर सकते हैं जो इससे छोटे साइज के हैं, जैसे कि मेटाबोलाइट्स वगैरह हो गए। बड़े मॉलिक्यूल्स को ट्रांसपोर्ट कराने के लिए आपके पास इंपोर्टेंट एंड एक्सपोर्टिन होते हैं। और याद है ना, न्यूक्लियर एनवेलप में एफ जी रिपीट वाले प्रोटीन पाए जाते हैं। तो ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। लोग बाग कई बार डाल्टन्स में वजन देते हैं, लेकिन आपको याद रखना है कि अप टू 9 नैनोमीटर साइज तक के पार्टिकल सीधा डिफ्यूज कर सकते हैं बिना एनर्जी खर्च करे। अब जब यहाँ बात चल रही थी न्यूक्लियस की, तो एक मॉलिक्यूल और भी है। देखिए हमारी सेल्स के पास आरएनए बना करके जीन रेगुलेशन का तरीका है, इसके लिए माई आरएनए कहानी करते हैं। तो जब भी कभी ट्रांसक्रिप्शन होगा तो पहले जो बनेगा वो है प्राई माई आरएनए, इसकी प्रोसेसिंग करने के लिए पासा और ड्रोसा ये दो कॉम्प्लेक्स आएंगे, जिनमें से पासा जो है जैसे कि डी जी सी आर आठ, ये ह्यूमन सेल्स के अंदर आर एन ए बाइंडिंग प्रोटीन है, जबकि ड्रोसा जो है ये आर एन ए थर्ड की तरह का एंजाइम है जो प्राइम माई आर एन ए को काटेगा, लगभग 70 न्यूक्लियोटाइड के आसपास का मॉलिक्यूल छोड़ेगा और फिर इस मॉलिक्यूल को एक्सपोर्टिन 5 by the help of RAN GTP ये बाहर लेके जाएंगे और बाहर डाइसर इसको फाइनल प्रोसेस करेगा, फिर बाद में आकर के रेस कॉम्प्लेक्स की कहानी रेडी हो जाएगी। तो ड्रोसा, पासा, डाइसर कहाँ होते हैं, कैसे होते हैं, माई आरएनए न्यूक्लियस में कहाँ बनता है, किस रूप में बनता है, प्राइम माई की कहानी और उसकी प्रोसेसिंग, ये है पॉइंट जो हमें याद रखना है। हमें यह भी याद रखना है कि जब प्रोटीन्स एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं तो उनके पास सिग्नल सीक्वेंस होते हैं, जैसे कि इंपोर्ट इनटू ई आर, तो इसमें यह हाइड्रोफोबिक अमीनो एसिड की चैन होती है सिग्नल के रूप में। ई आर के रिटेंशन के लिए के डायल सीक्वेंस, जिसमें lysine, aspartic acid, glutamine, leucine और ये सी टर्मिनस की तरफ होता है। माइटोकॉन्ड्रिया में इंपोर्ट करने के लिए पॉजिटिव अमीनो एसिड का signal sequence, import into nucleus, nucleus वापस लाने के लिए जिसे हम एन एल एस भी कहते हैं, तो यहाँ lysine, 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 arginine, lysine, मतलब ये है बेसिक अमीनो एसिड की एक signal sequence. Export from nucleus, nucleus से बाहर जाने के लिए मैथियोनिन, ल्यूसिन, ल्यूसिन, फिनाइलालानिन और इंपोर्ट इनटू पेरोक्सिसोम्स के लिए सीरीन, लाइसिन, ल्यूसिन की सीक्वेंस। तो ये सीक्वेंसेस इंपॉर्टेंट हैं। एग्जाम में आपको याद है कि हमेशा या तो सीक्वेंस के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है या इनडायरेक्ट। तो एक ये वो चीज़ है जो हमें लास्ट मोमेंट पे याद रखनी है। अब इस क्वेश्चन को देखिए, आयरन सल्फर क्लस्टर, जिन जिन प्रोटीन में आयरन सल्फर होता है ये हमारे एग्जाम के लिए बड़े इंपॉर्टेंट है। अब ये पूछा होता है कि इनमें से किसके पास आयरन सल्फर क्लस्टर अवेलेबल नहीं है। N A D H coenzyme Q reductase, भाई ये आपका इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चैन में सबसे पहला वाला एंजाइम है कॉम्प्लेक्स 1, और इसके पास आयरन सल्फर क्लस्टर पाया जाता है। सक्सीनेट को एंजाइम क्यू रिडक्टेज, इसे हम लोग सक्सीनेट डिहाइड्रोजनेज भी कहते हैं, कॉम्प्लेक्स 2, और यहाँ भी आयरन सल्फर क्लस्टर अवेलेबल है। फिर उसके बाद आया साइटोक्रोम सी ऑक्सीडेज, ये आपका कॉम्प्लेक्स 4 है और यहाँ पर आयरन सल्फर क्लस्टर नहीं होता, यहाँ पे हीम अवेलेबल है और कॉपर अवेलेबल है। इंडीड ये एकमात्र कंपोनेंट है इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चैन का जहां पहली बात कॉपर अवेलेबल है और दूसरी बात यहाँ आयरन सल्फर का क्लस्टर अवेलेबल नहीं है। लास्ट ऑप्शन था coenzyme Q S two cytochrome C reductase, ये है आपका कॉम्प्लेक्स नंबर 3 और यहाँ भी आयरन सल्फर का क्लस्टर मिलता है। साइटोक्रोम सी में एज सच हीम पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर था वो था थर्ड। जब तुम आयरन सल्फर क्लस्टर की बात करो, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चैन को रिवाइज करो, तो भाई ये भी याद रखो कि जो क्विनोन होता है, क्विनोन के पास इलेक्ट्रॉन हमेशा केवल कॉम्प्लेक्स 1 या कॉम्प्लेक्स 2 से नहीं आते, यहाँ पर एफ एम वन से भी इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, डाईहाइड्रोओरेट जो कि आपकी पायरामिडीन सिंथेसिस वाली कहानी का पार्ट है, या फिर ग्लिसरल्डिहाइड 3 फॉस्फेट डिहाइड्रोजनेज भी इलेक्ट्रॉन दे सकता है, ये आपकी ग्लिसरॉल 3 फॉस्फेट शटल के थ्रू आता है।
या फिर ये फेरस सल्फर एफएडी वाला E T F Q oxidoreductase enzyme से भी आ सकता है, जो कि फैटी एसिड ऑक्सीडेशन में, जिसे आप बीटा ऑक्सीडेशन बोलते हो, वहाँ से इलेक्ट्रॉन लेके आता है। साथ ही आपको ये भी याद रखना चाहिए कि सिट्रिक एसिड साइकिल में भी कुछ एंजाइम ऐसे हैं जिनके पास आयरन सल्फर क्लस्टर पाया जाता है, जैसे कि एकोनिटेज और साथ ही सक्सिनेट डीहाइड्रोजनेज। और भाई साहब मत भूल जाना, यही है आपका कॉम्प्लेक्स सेकंड ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया का रेस्पिरेटरी चैन। इंडीड इस टीसीए की कहानी यही तो थी कि इसका एक एंजाइम असल में इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चैन का कॉम्प्लेक्स 2 है, इसलिए टीसीए साइकिल माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन के साथ जुड़ करके होती है। अब आते हैं इस क्वेश्चन के ऊपर। In bacteria, many of the transfer RNA genes do not contain CCA sequence found at the 3' end of the transfer RNA. In this context, which of the following statement represent the correct explanation? ये डायग्राम मत भूल जाना। जब ट्रांसफर आरएनए बन जाता है तो जैसे मैसेंजर आरएनए की प्रोसेसिंग होती है, ऐसी इसकी भी प्रोसेसिंग होती है बैक्टीरिया में भी। आरएनएस पी कट करता है 5 प्राइम एंड को, आरएनएस डी कट करता है 3 प्राइम एंड को। अभी इसमें एक इंट्रॉन भी अवेलेबल है। अब इसके बाद में बाहर से एंजाइम्स आते हैं, अभी तक तो नॉर्मल बेस थे AUCG, बाहर से एंजाइम्स आते हैं जो बेस को मॉडिफाई करेंगे, 5 प्राइम क्लीवेज, 3 प्राइम क्लीवेज, और एक CCA एडिंग एंजाइम है। CCA adding enzyme template independent fashion में 3 प्राइम पर CCA ऐड कर देता है। फिर बाद में ये इंट्रॉन की स्प्लाइसिंग करके आपका मैच्योर ट्रांसफर आरएनए रेडी होता है। तो ये इंफॉर्मेशन कई तरीके से कई बार घूम के आ चुकी है कि भाई CCA जो सीक्वेंस होती है is added to these transfer RNA transcript in a DNA template independent manner. एक एंजाइम होता है जिसे आप बोलते हो CCA एडिंग एंजाइम। तो जो भी कहानियां ट्रांसक्रिप्शन में हमने पढ़ी थी, जैसे कि कैप जो जुड़ती है टेम्पलेट इंडिपेंडेंट फैशन में, 5 प्राइम कैप मैसेंजर आरएनए में, या फिर poly A tail template independent fashion में, हमें इन बातों को रिवाइज करना है। अब आते हैं इस क्वेश्चन के ऊपर। Some cells possess peptide which contains D form of amino acid, how do they arise? भाई बैक्टीरिया के केस में हम लोगों ने देख रखा है कि जो पेप्टाइडोग्लाइकन की लेयर होती है जिसमें नैग और नैम आपस में जुड़े होते हैं बीटा वन फोर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड के द्वारा, दोनों कार्बोहाइड्रेट हैं, और इन्हीं में नैम से जुड़े होते हैं कुछ अमीनो एसिड्स जो क्रॉस लिंकिंग का काम करते हैं इन चैन्स को। ग्राम पॉजिटिव में अच्छी खासी मोटी लेयर पाई जाती है पेप्टाइडोग्लाइकन की, और बीच बीच में लाइपोटिकोइक एसिड या फिर टिकोइक एसिड हमें देखने को मिलते हैं। जब हम ग्राम नेगेटिव की बात करते हैं तो वहां पर हमें और भी दूसरे मॉलिक्यूल देखने को मिलते हैं। पेप्टाइडोग्लाइकन की लेयर पतली सी होती है और ग्राम नेगेटिव में आउटर मेम्ब्रेन पर काफी सारे लाइपोपॉलीसैकेराइड्स निकले होते हैं जिनके सरफेस पर ओ पॉलीसैकेराइड, कोर पॉलीसैकेराइड और लिपिड ए, ये तीन कंपोनेंट में स्ट्रक्चर बटा होता है। ये ओ पॉलीसैकेराइड एंटीजन के रूप में भी इस्तेमाल होता है, इसे हम शॉर्ट फॉर्म में एलपीएस कहते हैं। ग्राम नेगेटिव बैक्टीरिया में इम्यून सिस्टम से बचने का ये बड़ा बढ़िया तरीका है। ये ओ पॉलीसैकेराइड्स अपना रूप बदलते रहते हैं, नतीजा हमारा इम्यून सिस्टम नहीं पहचानता। बट बात हम लोग कर रहे थे नेग नैम को जोड़ने वाले अमीनो एसिड्स की चैन्स की। तो देखिए यहाँ पे alternate L D L D amino acid है। डी अमीनो एसिड हमारे ट्रांसलेशन में कभी पार्टिसिपेट नहीं करते।
ट्रांसलेशन में अमीनो एसिड जो ऐड होते हैं ट्रांसफर आरएनए के ऊपर, वो केवल एल फॉर्म के होते हैं। तो एक लाइन भी है कि L alpha amino acids participate in translation. तो डी वाले कहाँ से आएंगे भाई? तो डी वालों को जोड़ने के लिए अलग से एंजाइम होते हैं। मतलब ये जो पेप्टाइड जोड़ी गई है, ये पेप्टाइड को जोड़ने के लिए कभी कोई जीन में से कोई आरएनए निकल करके कोई राइबोसोम नहीं आया इसे पढ़ने के लिए। अलग से एंजाइम होते हैं, वो पेप्टाइड बॉन्ड बनाने में एक्सपर्ट हैं डी अमीनो एसिड को पहचान करके, और वो आकर के यहाँ रोल प्ले करते हैं। साथ ही तुम्हें यह भी याद रखना है कि जिसे आप लाइजोजाइम बोलते हो, आपकी आंखों के आंसू में अवेलेबल है, वो हनी के अंदर अवेलेबल है, एग वाइट में अवेलेबल है, और ये बैक्टीरिया को मार सकता है। तो ये लाइजोजाइम इसी बॉन्ड को नैग नैम के बीच का जो बीटा वन फोर ग्लाइकोसिडिक बॉन्ड है, इसे ब्रेक कर देता है। और आपको ये भी याद रखना है कि पेनिसिलिन जो एंटीबायोटिक है वो इन्हीं पेप्टाइड्स को क्रॉस लिंक करने से रोकता है, नतीजा सेल वॉल नहीं बन पाती। एक आर्कियोबैक्टीरिया में भी पेप्टाइडोग्लाइकन की तरह के स्ट्रक्चर मिलते हैं। ये स्ट्रक्चर है स्यूडोमुरिन। इनमें N acetyl amino uronic acid, N acetyl glucosamine जैसे मॉलिक्यूल होते हैं, और यहाँ पे जो क्रॉस लिंकिंग करने वाला बॉन्ड है वो बीटा वन फोर नहीं है, वो बीटा वन थ्री है। तो हम लोगों ने जो यहाँ बात की है अभी, ये वो टॉपिक्स हैं जो आने वाले एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, और हमने क्वेश्चन के साथ जो एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन ली है ये रिवाइज कराने के लिए है उन खास बातों को जो परसों के एग्जाम में आपके काम आ सकते हैं। वेट कीजिए, बहुत जल्दी मैं आपको एक नया वीडियो भेज रहा हूँ जहां हम लोग और ऐसे क्वेश्चनों को इंपॉर्टेंट वन हम उनके साथ के कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन के साथ डिस्कस करेंगे। ये शॉर्ट वीडियोस आपके रिवीजन में और आपको फोकस करने में काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। हम लोग ट्वेंटी सितंबर से नए कोर्सेज शुरू कर रहे हैं, CSIR NET 2023, GATE BT 2023 और एमएससी एंट्रेंस का यूनिवर्सल कोर्सेज। और 19 सितंबर तक हम लोग के पास ऑफर्स अवेलेबल हैं जहां आपको फीस में डिस्काउंट मिलता है। अगर आप भी मेरे साथ कोर्सेज ज्वाइन करना चाहते हैं तो 9013902981 पर व्हाट्सअप कर दीजिए और अपने एग्जाम की तैयारी में लगे रहिए। बस 24 घंटे और फिर ये एग्जाम आपका है। Bye bye.